हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे sri lanka vs zimbabwe का बीच दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा उनके बारे में। ये खेला जाएगा श्रीलंका और जिम्बाब्वे का बीच। ये खेला जाएगा सात बजे पीएम में, आज ही शाम को सात बजे। सात बजे खेले जाने वाले मैच में कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, क्या बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच या बैलेंस पिच। अगर बैटिंग पिच है तो कौन सा बैट्समैन चलेगा, अगर बॉलिंग पिच है तो कौन सा बॉलर चलेगा, अगर बैलेंस पिच है तो कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन सा ऑलराउंडर को देना चाहिए। सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। विदाउट बिना स्किप किए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। सबसे पहले मैं बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन में। केडे मेसन ठीक ठाक प्रदर्शन किया है, अच्छे खासे कर रहा है, लेकिन अगले मैच में फ्लॉप्स हो गया है। एस समिक भी खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है और जेवन खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है। कार्डन का थोड़ा रिकॉर्ड अच्छे हैं लेकिन इतना नीचे उतरता है, टी ट्वेंटी है, खास प्रदर्शन नहीं कर रहा है। इन तीन विकेट कीपर में से आपको सेफ विकेट कीपर के रूप में केडिसन मिशन रहेगा, के मेडिसन रहेगा। अच्छा विकेट कीपरिंग है, खास तो प्रदर्शन नहीं कर रहा है, रिसेंट के फॉर्म भी बुरी चल रहा है। फिर भी एक तो विकेट कीपर को लेना होगा, चाहे ओपनर हो, ये ओपनर है इसलिए मैं अपने टीम में रखा हूँ, अच्छे खासे बैट्समैन है। अब यहाँ पर बैट्समैन सेक्शन में आता हूँ, हर कोई पादम निशंका को लेकर जाएगा। मैंने अगले मैच में बोला हूँ पादम निशंका अपनी टीम में नहीं रखिएगा क्योंकि रिसेंट के फॉर्म बुरी चल रहा है, सिलेक्शन परसेंट भी आया है। उसके जगह आप किसी और प्लेयर को ट्राई कर सकते हैं। देखिए अगले मैच में दुष्यंत संघ का अच्छा खासा प्रदर्शन किया। मैंने केलिस पेरी को मैं अपनी टीम में लूँगा, केलिस पेरी और टी कन को मैं लूँगा। ये दोनों बैट्समैन अब काफ़ी शानदार है, हाई स्पीड से बल्लेबाजी करता है, सिलेक्शन परसेंट भी कम है, अच्छे खासे उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। अब यहाँ पर आने के बाद देखिए दो बैट्समैन लेने के बाद अब आ जाता हूँ ऑलराउंडर सेक्शन में। भाई ऑलराउंडर सेक्शन में आने से पहले मैं आपको पिच रिपोर्ट के बारे में बता देता हूँ। जो पिच रिपोर्ट जो है वो है balance pitch, good for spinner है। यहाँ पर एवरेज स्कोर एक सौ सैंतालीस बन सकता है। वेन्यू आरपेड स्टेडियम में खेला जाएगा। यहाँ पर कुल मिलाकर इस ग्राउंड पर पचपन मुकाबले खेले गए हैं। पचपन मुकाबले में से तेईस और तैंतीस का फर्क है। तेईस और तैंतीस बत्तीस एक मैच जो बैटिंग फर्स्ट किया है वो तेईस जीते हैं और बैटिंग जो सेकंड किया है वो बत्तीस मुकाबले जीते हैं। कहीं ना कहीं बैटिंग सेकंड करने वाला को पिच ज़्यादा हेल्प मिलता है, इसलिए जो टीम पहले बैटिंग करेगा वो ज़्यादा लंबे स्कोर नहीं कर पाएगा। अगर कर भी लेता है तो चेस्ट करना बहुत आसान हो जाता है, बहुत आसानी से हो जाता है। आपस में हेड टू हेड के बात करें तो आपस में हेड टू हेड मुकाबले चार खेले हैं। चार मुकाबले में से बैटिंग फर्स्ट करने वाले चार मुकाबले में से श्रीलंका जो है चारों के चारों जीते हैं और जिम्बाब्वे जो है चारों के चारों हार के चुके हैं। मैंने अगले मैच में भी बता दिए हैं कि सिकंदर राजा इस मैच में अच्छा परफॉर्म करेगा। और सिकंदर राजा लाजवाब प्रदर्शन दिखाया है, काफ़ी अच्छे प्रदर्शन किया है। आज का टीम में मेरा फर्स्ट ओपनर रहेगा सिकंदर राजा और मैंने अपनी टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन दिया हूँ। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से प्रदर्शन किया है। आज रंगा दो विकेट निकाल के गया है, अनुभवी के साथ साथ एक्सपीरियंस है। सैमुअल ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा, चार नंबर में बैटिंग करेगा, अच्छे खासे प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं। अहमद है, एक पेसर है, इसके साथ मैंने चार ऑलराउंडर लिया हूँ। चार ऑलराउंडर को लेने के बाद देखिए डिसल्वा खेलेगा तो डिसल्वा को अपने टीम में रखिएगा, लेकिन अभी लाइनअप में नाम शामिल नहीं है। चार मैं ऑलराउंडर लिया हूँ, क्योंकि चार ऑलराउंडर मैं इसलिए लिया हूँ, बैलेंस पिच है। आप भी जानते हैं बैलेंस पिच पर ज़्यादातर ऑलराउंडर काम करता है, इसलिए मैं चार ऑलराउंडर ले लिया हूँ। अब आ जा हूँ बॉलर सेक्शन में। बॉलर सेक्शन में देखिए महेश ठाकरा का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं, आर नागरा का रिकॉर्ड ठीक ठाक है, इसलिए मैं अपने टीम में लिया हूँ। अगले मैच में एक विकेट से ज़्यादा नहीं मिला है। स्पिनर का परफॉर्म ज़्यादा करता है, इसलिए स्पिनर जो है वाशिंगटन खेलेगा तो अपनी टीम में ज़रूर रखिएगा, अच्छे खासे प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं और विकेट टेकर है, ठीक ठाक प्रदर्शन कर सकते हैं। अगर आप डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में लेना चाहते हैं, एन नासुंग को अपने टीम में रख सकते हैं, क्योंकि एक मैच खेले हैं, चार विकेट निकाल के गया है। अगर इन्हें नाइलम में नाम रहेगा, डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में रहेगा। मैंने दो बॉलर सेव लिया हूँ, देखिए मैं दो बॉलर सेव लिया हूँ, एक रिक्सी बॉलर लिया हूँ डर्म कार्ड में। अब यहाँ पर देखिए मैं रिक्सी बॉलर के साथ चार ऑलराउंडर सेव लिया हूँ। अब बैट्समैन में मैं दो मतलब तीन जो है रिक्सी बैट्समैन लिया है। कुल मिलाकर मुझे डर्म कार्ड प्लेयर तीन हो गया है। आप भी जानते हैं डर्म कार्ड प्लेयर अगर आपको टीम में होगा तो आपका टीम अच्छे खासे परफॉर्म करेगा, तो इसीलिए सबसे मैं विकेट कीपर में सेफ विकेट कीपर लिया हूँ केडे मिश्रा। टैलेंट भी है, अनुभवी है, अच्छे खासे बैट्समैन भी है, बैलेंस पिच है। अगर बैटिंग का फेवर में गया तो अच्छे खासे प्रदर्शन करेगा, अगर बॉलिंग के फेवर में गया तो खास नुकसान नहीं करेगा। अगर बैटिंग से फ्लॉप्स हुआ तो बॉलिंग से प्रदर्शन, अब विकेट कीपिंग से प्रदर्शन कर सकता है और इनका अंदर काबिलियत है। मैंने इसे अपनी टीम में रखा हूँ। अब दो मैंने बैट्समैन लिया हूँ, दो बैट्समैन में एक पेरेरा को लिया हूँ, अच्छे खासे प्रदर्शन करेगा, ये तीन नंबर में है। रिसेंट के मैच ठीक ठाक है, काबिलियत इसके अंदर भी है, लेकिन इसे लोग इग्नोर करके जा रहा है, सिलेक्शन परसेंट कम है, इसलिए मैं के परेरा को लिया हूँ और टी कंडोकान को लिया हूँ। अच्छे खासे रिकॉर्ड है, काफ़ी हाई स्पीड से बल्लेबाज करता है, कम ही बॉलों में अच्छे खासे डन कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में मैं अपने दो बैट्समैन को ले लिया हूँ। क्योंकि बैलेंस पिच है तो मैं ज़्यादातर बॉलर को फेवर में टीम बनाता हूँ। अगर आप लोग बैटिंग का फेवर में टीम बनाते हैं तो आप ज़्यादा बैट्समैन चूज कर सकते हैं, लेकिन मैं बैलेंस पिच के आधार पर बॉलिंग के फेवर में टीम बनाऊंगा। इसीलिए मैं सेफ प्लेयर के रूम में सिकंदर राजा लिया हूं, डब्ल्यू हसरंगा सेम बलिंग लिया हूं, एम मेहता को लिया हूं, चार ऑलराउंडर लिया हूं। अब मैं बॉलर सेक्शन में देखिए चार बॉलर लिया हूं, देखिए चार बॉलर मैं लिया हूं और चार बॉलर में एक डर्म कार्ड बॉलर लिया हूं। पाँच छः के मैं कॉम्बिनेशन बनाया हूं। मैं जानता हूं श्रीलंका काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, फिर भी मैं पाँच छः के कॉम्बिनेशन क्यों बनाया हूं, इनका लॉजिक क्या है। मैंने पाँच छः कॉम्बिनेशन इसलिए बनाया हूं, भले ये हार जाता है लेकिन जिम्बाब्वे का अंदर भी टैलेंट है और जिम्बाब्वे का बॉलर भी लाजवाब प्रदर्शन करता है। बैट्समैन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है लेकिन बॉलर ज़बरदस्त है। सिकंदर राजा चार ओवर में तीन तीन विकेट निकाल के जा रहा है। आज भी मैं सिकंदर राजा को कैप्टन और वाइस कैप्टन दूंगा, चाहे ये सिकंदर राजा फ्लॉप्स हो जाए या अच्छे प्रदर्शन करे। अगर सिकंदर राजा पहले जिम्बाब्वे बैटिंग करेगा तो मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन दूंगा। अगर बॉलिंग भी करेगा तो फिर भी मैं जिम्बाब्वे की तरफ से कैप्टन और वाइस कैप्टन सिकंदर राजा को दूंगा, सेफ टीम रहेगा। नेक्स्ट करता हूं। नेक्स्ट करने के बाद देखिए सेफ कैप्टन के और वाइस कैप्टन के रूप में सिकंदर राजा रहेगा। अगर मैं कैप्टन सेफ देता हूं, वाइस कैप्टन पर रिस्क लेता हूं। अगर वाइस कैप्टन सेफ देता हूं कैप्टन पर, मैंने यहाँ पर महेश थेकरा या एन नागरा को वाइस कैप्टन दूंगा। यहाँ पर महेश थेकरा को वाइस कैप्टन दिया हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ श्रीलंका स्ट्रॉन्ग है, तो इसलिए मैं जिम्बाब्वे की एक कैप्टन दिया हूँ सेफ और तो वाइस कैप्टन पर रिस्क लिया हूँ। अगर मैं वाइस कैप्टन सेफ देता हूँ तो कैप्टन पर रिस्क लेता हूँ। अगर मैं हसरंगा को कैप्टन दूंगा तो वाइस कैप्टन के जगह सैम बिलिंग को मैं ट्राई कर सकता हूं। लेकिन मैं कैप्टन के रूम में सिकंदर राजा सेफ कैप्टन रहेगा, वाइस कैप्टन के रूम में महेश थसना को मैं लिया हूं। सेफ टीम करता हूं। सेफ टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है। देखिए मेरा टीम का परव्यू इस तरह से फिलहाल के लिए रहेगा। टॉस होने के बाद कोई भी प्लेयर चेंज होगा तो आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। मैंने जो जो प्लेयर का रिकॉर्ड स्टेट बताया हूं उनके अनुसार, अगर आपको एक बार में ये वीडियो समझ में नहीं आ रहा है दोबारा देख लीजिए, क्योंकि टॉस होने के बाद हर एक प्लेयर चेंज कर दिया जाता है। पाँच से छः प्लेयर चेंज हो जाता है, जिसके कारण आपको टीम बनाना काफ़ी मुश्किल होता है। ऐसे भी बैलेंस पिच पर टीम बनाना बहुत मुश्किल होता है। कभी काल आपको एंट्री फीस डूब जाता है या कभी काल आपको एंट्री फीस उपेक्षा वापस आता है, कुछ प्रॉफिट नहीं होता है। आज का वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।